नमस्कार। अच्छी भली चल रही हमारी जिंदगी में अचानक कोई मुश्किल धीरे से दस्तक देती है और हम समझ नहीं पाते हैं कि हमारे जीवन में ऐसा क्यों हुआ। समझ में आता ही तब है जब वो मुश्किल बीत जाती है, तब हमें एहसास होता है कि वो मुश्किल हमें क्या सिखाने, हमें क्या समझाने के लिए आई थी। तो कुछ ऐसा ही हम सीखते हैं हर रोज ज्योतिष गुरु deepak kapoor जी से आपके अपने शो rashifal में। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी नमस्कार, आप सबका भी बहुत स्वागत है।
तो हमारा देखने का नजरिया कैसा है? मुश्किल को अगर मुश्किल मानिए तो वो मुश्किल है, मुश्किल को अगर सबक मानिए, उससे कुछ सीख लीजिए तो जिंदगी आसान हो जाती है और मुश्किल मुश्किल नहीं, एक सबक बन जाती है। तो ऐसा ही कुछ सबक आज का दिन भी हमें सिखाने के लिए आ रहा है और उसके मुताबिक हमें भी अपने आप को तैयार रखना है। तो तैयार रखेंगे हम rashifal से। तो अभी हम बात कर लेते हैं पंचांग की, फिर आज का दिन क्या सिखा रहा है और हमें क्या करना है ये सीखेंगे ज्योतिष गुरु से।
आज 10 अक्टूबर 2022 है और सोमवार का दिन। श्री विक्रमी संवत दो हज़ार उन्यासी है और शक संवत 1944। कार्तिक मास चल रहा है और कृष्ण पक्ष। प्रतिपदा तिथि है देर रात एक बजकर उनतालीस मिनट तक और उसके बाद द्वितीय तिथि है। रेवती नक्षत्र है शाम चार बजकर दो मिनट तक और उसके बाद अश्विनी नक्षत्र है। चंद्रमा चल रहे हैं मीन राशि में और चंद्रमा mesh rashi में प्रवेश करेंगे शाम चार बजकर दो मिनट पर। आज पंचक हैं शाम चार बजकर दो मिनट तक।
तो वक्त से बड़ा कोई टीचर नहीं होता। वक्त अपने अच्छे और बुरे दोनों ही रूपों में हमें बहुत कुछ सिखाता है, बल्कि जो बुरा वक्त जिसे हम कहते हैं वो हमें ज्यादा ही सिखाता है। तो बहरहाल आज का दिन कैसा है पहले तो इसे समझ लेते हैं। अच्छा है तो उसे बहुत अच्छा करने की कोशिश करेंगे और अगर कुछ बुरा है तो उस बुरे को संभालने की कोशिश करेंगे ज्योतिष गुरु से समझकर कि आज के दिन हमें कैसे आगे बढ़ना है। तो मेष और वृषभ तैयार हो जाइए, आपका आज का दिन खुलने जा रहा है आपके सामने। तैयारी करनी है आपको, इसलिए ध्यान से नोट कीजिए क्या करें क्या बिल्कुल ना करें।
mesh rashi वालों के लिए किसी यात्रा या बदलाव से जुड़ी परेशानियां हो सकती हैं या किसी मतभेद से नुकसान हो सकता है। और साथ ही साथ ये भी समझ लें कि बहुत ज़्यादा पैसा जुटाना या उधार लेना इस समय आपके हित में नहीं है। क्या करना चाहिए इस समय में? रोज़मर्रा की छोटी बातों को बिगाड़ते चले जाने से बचना होगा। यहाँ तक कि जो भी आप मेहनत कर रहे हैं उसमें भी केंद्रित रहने की ज़रूरत पड़ेगी ताकि आपको हर प्रयास का अच्छा फल मिल सके।
कुछ उलझने इंसान अपने लिए पैदा करता है और कुछ दूसरों की वजह से बन जाती हैं। ये समय ही ऐसा है जिसमें आपको सबसे तालमेल बना के चलने की ज़रूरत है। क्या ना करें इस समय में, कारण कोई भी क्यों ना हो, पर अपना नुकसान ना करें। और अपना नुकसान चाहे काम और कारोबार का हो या पैसे का हो तो तकलीफ होती है, पर उससे ज़्यादा तकलीफ होती है अगर रिश्ते भी उलझते चले जाएं। इसलिए कोई ऐसी स्थिति ना बनने दें जिसके चलते आपको आगे चलकर पछताना पड़े। कोई प्यार मोहब्बत का रिश्ता इस समय अपनी ही मुश्किलों से जूझ रहा है। ऐसा लगता है जैसे आपका मन भी हट गया है और आप उस रिश्ते को संभालने के लिए उतने प्रयास नहीं कर रहे जितनी की ज़रूरत है। अगर ऐसा हो तो ईमानदारी से अपनी बात कह देना कहीं बेहतर होता है। vrishabh rashi वाले समझ लें कि अपनी काबिलियत को बढ़ाकर बड़ा लाभ कमाया जा सकता है और यह समय बहुत हद तक ऐसा है जो आपके सामने कई तरह के नए विकल्प रखे, जिसके चलते आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होता चला जाए। अचानक लाभ से जुड़े योग भी बने हुए हैं जिसके चलते आपकी समृद्धि बढ़ जाए। क्या करना चाहिए इस समय में? कुछ नया सीखने और कुछ नया प्राप्त करने के लिए आपको अपने आसपास देखना होगा और उन सारी संभावनाओं से जुड़ने की कोशिश करनी होगी जो आपके सामने नए विकल्प लेकर आ रही हैं। बातचीत करने से फैसला करना आसान हो जाएगा और उसी के चलते आपके ज्ञान में भी वृद्धि होगी। क्या ना करें इस समय में? पैसे से जुड़ी स्थिति में बहुत सारा उतार चढ़ाव हो सकता है, इसलिए पैसे से जुड़ा कोई ऐसा फैसला ना करें जिसका बुरा असर आपकी ज़िंदगी के दूसरे पहलुओं पर पड़े। ये समय वैसे भी छुपा हुआ नुकसान दर्शा रहा है, इसलिए जल्दबाजी में या घबराहट में कोई ऐसा फैसला बिल्कुल ना करें जिसका बुरा असर आपकी आर्थिक स्थिति पर पड़ता चला जाए।
तो आगे बढ़ने से पहले हम आपको याद दिला दें, हमारा ईमेल आईडी है rashifal at times group dot com, जिस पर आप अपनी कोई भी समस्या हमसे शेयर कर सकते हैं, उसका समाधान हम आप तक पहुंचाएंगे। और अगर आप चाहते हैं कि आपकी पहचान ना बताई जाए तो उसको छुपाकर भी हम आप तक आपकी सही सलाह पहुंचा सकते हैं। करना क्या है, place of birth, time of birth, date of birth, ये तीन डिटेल्स आपको हमें भेजने हैं। थोड़ा विस्तार से अपना सवाल भेजना है, आपकी समस्या को समझकर उसका समाधान हम फौरन आप तक पहुंचाएंगे। और दूसरी अहम बात कि आप सबको मेष से मीन तक हर एक को पूरे शो में लगातार हमारे साथ रहना है, क्योंकि प्रोग्राम के आखिर में खुलेगा भविष्य दर्पण, जो आपको बताएगा किसी एक राशि के लिए कुछ खास बातें, कुछ खास टिप्स। अभी हम बात कर लेते हैं सवाल की, और सवाल हमारे सामने जिनका आ रहा है उनका नाम नहीं लेना है, तो साहब अपना सवाल ध्यान से सुनिएगा ताकि समझ पाएं आपकी हम आपकी बात कर रहे हैं। बारह ग्यारह दो हज़ार दो सात बजे शाम को आपका जन्म हुआ है, जमशेदपुर।
स्टूडेंट हैं आप होटल मैनेजमेंट के और एक फाइव स्टार होटल के साथ आप छः महीने की इंटर्नशिप भी पूरी कर चुके हैं। ये इंडस्ट्री आपके लिए कैसी रहेगी, ये आपका सवाल है। ज्योतिष गुरु जानना ये चाहते हैं कि होटल इंडस्ट्री इनके करियर ग्रोथ के लिए कैसी इंडस्ट्री है, और दूसरा क्या विदेश जा पाएंगे आगे की पढ़ाई के लिए या काम के सिलसिले में?
आपकी कुंडली है जी वृषभ लगन की और कुंभ राशि की। आपकी महादशा इस समय चल रही है जी बृहस्पति की और अंतर्दशा भी चल रही है बृहस्पति की जून 2024 तक। कैरियर बनने का समय देखिए आपका चल रहा है। आपने कहा होटल मैनेजमेंट की है, छः महीने की आप अच्छे होटल से इंटर्नशिप भी कर चुके हैं, तो एक अच्छे समय की शुरुआत आपकी वैसे ही हो चुकी है जो आपके कैरियर की दिशा में आपको मदद करते चली जाए। तो अब इस अच्छी शुरुआत के चलते आपको आगे बढ़ना है, कैरियर से जुड़ना है और जनवरी 2024 में जाके आपके लिए कुछ ऐसे अच्छे विकल्प भी आ सकते हैं कि जॉब चेंज की भी कोई ना कोई अच्छा मौका मिलता चला जाए आपको। तो ये सारा का सारा जो क्रम है ये आपके हित में ही बन रहा है। थोड़ा सा और आगे चल के आपकी कुंडली को देखूं तो 2027 में आपके लिए काम और कारोबार में जो आ, समय है, जो आपके कैरियर में जो समय है वो और सुदृढ़ हो रहा है और उसी के चलते आपकी आर्थिक स्थिति में भी इजाफा होता चला जा रहा है। तो बहुत सारी अच्छी संभावनाएं आने वाले सालों में आपके लिए खुल रही हैं। एक अहम बात आपने यहाँ पे जोड़ दी कि क्या विदेश में भी जाके आप काम कर सकते हैं। आपकी कुंडली इस दिशा में कोई मनाही नहीं करती। आपको इस बारे में लगातार प्रयास करना चाहिए क्योंकि आपकी कुंडली का इशारा विदेश से जुड़ा हुआ भी बहुत अच्छा है।
तो जो चाहे आप वो कर सकते हैं और हर इंसान जो भी करना चाहे वो बहुत हद तक कर भी सकता है। उसके लिए उसके कर्मों में ताकत होनी चाहिए और ज्योतिष गुरु rashifal के जरिए आपको आपके कर्मों की ताकत से ही परिचित कराते हैं, क्योंकि ज्योतिष शास्त्र भी यही कहता है। ज्योतिष भाग्य की बात नहीं करता, जो लोग अक्सर लोग सोच बैठते हैं कि भाग्य में जो लिखा है वही मिलेगा। ज्योतिष भी कर्म के सिद्धांत की बात करता है। अगर आपको अपने कर्मों पर, अपनी सोच पर भरोसा है तो आप जिंदगी में वो सब कुछ हासिल कर सकते हैं जो आप चाहते हैं। इसलिए उपाय बताने वालों से एक दूरी बनाइए, खुद पर भरोसा कीजिए, rashifal के साथ खुद को तैयार कीजिए, आप वो सब कुछ पा सकते हैं जो आप चाहते हैं। तो हम भी चाहते हैं कि अब मिथुन और कर्क राशि आपके आज के दिन को समझ लिया जाए, फिर आपको बताया जाए कि आप आज के दिन क्या करें, क्या बिल्कुल ना करें।
mithun rashi वालों को कामकाज में सफलता मिलेगी तो आप उस सुख को प्राप्त करना चाहेंगे जो सफलता की वजह से बनता है और कुछ हद तक आप लापरवाह भी होते चले जाएंगे।
सफलता से सुख पाना ठीक है, पर लापरवाह होकर आलसी होते चले जाना ठीक नहीं है। क्या करना चाहिए इस समय? निजी जीवन में खुशियां पाने का समय है और हालात इस रूप से बन रहे हैं जो आपकी मदद कर सकें। अपनी थोड़ी सी कोशिश बनाए रखने से आप लोगों का दिल जीत सकते हैं और आपसी तालमेल बढ़ाने से रिश्तों में गर्माहट आ सकती है। क्या ना करें इस समय में? काम और कारोबार को लेकर किसी भी तरह का उतार चढ़ाव बनाते चले जाना ठीक नहीं है। इसलिए अपने दम पर और अपनी मेहनत से अपने हालात को सुधारने का प्रयास कर लें, ताकि आपको लोगों पर व्यर्थ में आश्रित ना होना पड़े। लोगों से मदद ले लेना अच्छी बात है, पर अपनी ज़िंदगी के सारे फैसले लोगों पर छोड़ देना ये ठीक नहीं है। काम और कारोबार के क्षेत्र में सब कुछ अच्छा लग रहा है क्योंकि आपकी लगन बनी हुई है, पर बहुत सारी रुकावटें ऐसी हैं जो चुनौतियों के रूप में लगातार चलती चली जा रही हैं, जिस ओर आपको ध्यान तो देना ही होगा। चुनौतियों के प्रति जागरूक हो जाने से भी बहुत कुछ संभाला जा सकता है। कर्क राशि वाले समझ लें कि तकदीर को आजमाने के प्रयास में आप कई तरह के ऐसे विकल्प खोज रहे हैं जिसमें यात्रा या बदलाव से जुड़ा हुआ विचार हो सकता है, और आपको विकल्प बहुत अच्छे भी लग रहे हैं। यहाँ तक कि आप अपना समय और अपना पैसा भी उसमें लगाने के लिए इच्छुक होते चले जा रहे हैं। क्या करना चाहिए इस समय में? हर तरह के विकल्प को टटोलने में फ़ायदा ही होता है, पर फैसला करने से पहले मनन करने की भी ज़रूरत पड़ती है। कोई बड़ा बदलाव आपको अपनों से दूर ले जा सकता है, इसलिए अपनों का साथ और अपनों की सहमति पा लेना भी बहुत ज़रूरी है। क्या ना करें इस समय में? उधार लेकर अपनी आर्थिक स्थिति को बढ़ावा देने की कोशिश बिल्कुल ना करें, क्योंकि ऐसा करना खतरे से खाली नहीं है। उस उधार के पीछे छुपा हुआ नुकसान हो सकता है या बहुत सारी ऐसी शर्तें जुड़ी हुई हो सकती हैं जिन्हें पूरा करना आसान नहीं होगा। रिश्तों की अच्छाई पर्याप्त है और उसका एक बड़ा कारण यह है कि हालात कई तरह से आपकी मदद कर रहे हैं। ये और बात है कि घर परिवार के रिश्तों के प्रति आपको अपने मन को साफ करना होगा, तब जाकर आपको उस तरह का सुख और सुकून मिल पाएगा जिसकी इस समय ज़रूरत है। धन का आगमन मध्यम हो सकता है, पर अच्छी बात यह है कि काम से लाभ की रेगुलरिटी बनी हुई है और नियमित रूप से अगर पैसा आता चला जाए तो समृद्धि को बढ़ाना आसान हो जाता है और इसी वजह से ये समय आपके लिए मददगार है जो आपकी समृद्धि की ओर अग्रसर है।
तो rashifal at times group dot com इस ईमेल को याद रखिएगा। यही है आपके जीवन से जुड़ी तमाम समस्याओं का हल। अपना सवाल हमें लिख भेजिए, हम जल्द से जल्द उसका जवाब आपके अपने शो राशिफल में आपके सामने पहुंचा देंगे। तो बस अब एक और सवाल ले लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। सवाल है सुहाना खान का, छब्बीस एक दो हज़ार तीन, तीन बजकर पंद्रह मिनट दोपहर बाद जन्म हुआ है, रायबरेली, उत्तर प्रदेश।
अभी बीबीए थर्ड सेमेस्टर में हैं, करियर को लेकर आपको कंफ्यूजन है। आ, क्या आप विदेश जाकर एमबीए कर पाएंगी, ये आप जानना चाहती हैं। साथ ही साथ आपको इंटरेस्ट है मॉडलिंग में, फिल्म लाइन में। तो देखते हैं कि आपका जो ये शौक है, आपकी जो चाहत है, ये क्या करियर का इशारा कर रही है या जो आप बीबीए कर रही हैं और एमबीए करना चाहती हैं उस दिशा में आपका भविष्य है। तो ज्योतिष गुरु, सुहाना के डिटेल्स आपके सामने है, कुंडली तैयार है, क्या कहना चाहेंगे?
सुहाना, आपकी कुंडली है जी मिथुन लगन की और तुला राशि की। आपकी महादशा इस समय चल रही है जी शनि की और अंतर्दशा चल रही है सूर्य की जनवरी 2023 तक। बीबीए थर्ड सेमेस्टर में है, अभी एक ही साल पूरा हुआ है बीबीए का, अभी काफ़ी समय है आपको अपनी ग्रेजुएशन करने में, फिर आगे की बात सोचने के लिए भी बहुत समय है। पर फिर भी आपने कहा कि एक तो विचार आपका यह है कि विदेश में जाके एमबीए की जाए, फिर आपका मॉडलिंग और फिल्म लाइन से भी जुड़ा हुआ कुछ इंटरेस्ट है। देखिए, बहुत आगे का नहीं सोचना चाहिए पहली बात, क्योंकि अगर बहुत आगे का सोचें और उसके उससे जुड़ी कोई बात करें तो वो फिर फोरकास्ट हो जाती है, भविष्यवाणी हो जाती है। ये ज्योतिष का कोई पर्पज़ नहीं है कि आप भविष्यवाणी ले लें कि कल क्या होने वाला है, उसे जान लिया जाए। आज क्या करना है और उसके लिए आने वाले छः महीने में, साल में क्या परिस्थितियां उभर कर आ रही हैं, उससे अपने आज को जोड़ना है, अपने आज के कर्मों को जोड़ना है ताकि फ़ायदा हो सके। अभी पढ़ाई में थोड़ा सा मन बढ़ाने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी आपको बहुत लंबे समय तक पढ़ना है, अभी कैरियर बनने में भी बहुत दूर देरी है, तो इसलिए कोई जल्दबाजी नहीं करनी है आपको। तो ये जो आपने दूसरा विचार बनाया एमबीए का, उस दिशा में आपको सोचते चले जाना है। विदेश की संभावनाएं भी हो सकती हैं, उसमें भी कोई कमी नहीं है। तो आपको ये रास्ता चुनना होगा और इस रास्ते पे चलने की कोशिश करनी होगी और उसके लिए अभी से अपनी मेहनत को बढ़ाना भी पड़ेगा।
तो सुहाना, आपसे आपकी कुंडली यही कह रही है कि अभी आप पढ़ाई के रास्ते पर रहिए, वहीं से एक अच्छा फ्यूचर बन रहा है। विदेश जाने की आपने बात की एमबीए करने के लिए, वो भी एक रास्ता हो सकता है, लेकिन अभी फौरन आपके सामने क्या है, वो है आपकी आज की पढ़ाई, जिसमें आपको कोई कमी नहीं छोड़नी है। आपकी यही मेहनत धीरे धीरे आपको ज़िंदगी में वो सब कुछ देगी सुहाना जो आप पाना चाहती हैं। बहुत बढ़िया ज़िंदगी रहेगी, बस एक एक कदम प्लान करके आगे बढ़िए। राशिफल के साथ हर रोज़ जुड़ते रहिए, हम आपको बताएंगे कि ज़िंदगी में कैसे आप अपने मकसद तक पहुंच सकती हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं और अब हम बात कर लेते हैं सिंह और कन्या। आपकी बात करते हैं, आपके आज के दिन को देखते हैं, फिर आपको बताते हैं कि कैसे प्लान करें आप आज के दिन को, क्या करें क्या बिल्कुल ना करें।
सिंह राशि वालों का मन उचाट हो सकता है, पर सपने बहुत बड़े हैं और सपने आपकी समृद्धि की ओर इशारा कर रहे हैं। सिर्फ सपने देखने से हालात नहीं बदलते, कोशिश करने से बदलते हैं। और ये समय ही कुछ ऐसा है जो ये दर्शा रहा है कि आपको अपनी कोशिशों को बढ़ाना ही पड़ेगा। क्या करना चाहिए इस समय में? आपकी आर्थिक स्थिति आपके काम से भी बेहतर होगी और आपकी मेहनत से भी बेहतर होगी, और ये दोनों ही क्षेत्र मध्यम पड़े हुए हैं। आपको अपने काम के प्रति लगन भी पैदा करनी होगी और अपनी मेहनत को भी बढ़ाना ही पड़ेगा। क्या ना करें इस समय में? रिश्तों में किसी भी तरह का तनाव ना पैदा करते चले जाएं। यहाँ तक कि अपने काम काज के क्षेत्र में अपने से वरिष्ठ लोगों को भी आप नाराज़ ना करें, क्योंकि ऐसा करने से आप उनको भी नाराज़ कर रहे हैं और खुद भी दुखी होते चले जा रहे हैं, और इस समय यही ठीक नहीं। घर परिवार के रिश्तों को बेहतर तरीके से समझने की ज़रूरत है, क्योंकि अपनों के साथ तनाव बना हुआ है और वो तनाव मतभेद को बढ़ा सकता है और तकरार पैदा कर सकता है, और इस समय इसी चीज़ से बचने की ज़रूरत है। पैसे की स्थिति ठीक है और उसमें आपके सकारात्मक प्रयास और चार चांद लगा रहे हैं। थोड़ा सा अपने भरोसे को और जगा लें। जितना अपनी मेहनत पर भरोसा करेंगे उतना ही आपकी प्रेरणा जगेगी कि आप कुछ और बेहतर कर सकें, और इसी से आपकी ज़िंदगी के बड़े रास्ते खुलेंगे। कन्या राशि वाले समझ लें कि काम और कारोबार को विस्तार देने के लिए आपके मन में बहुत सारे विचार हैं। उसके लिए आप लोगों से विचार विमर्श भी कर रहे हैं और लोगों से जुड़ भी रहे हैं, ताकि आपको अच्छी सलाह भी मिले और अच्छे विकल्प भी आपकी मदद कर सकें। क्या करना चाहिए इस समय में? काम और कारोबार के प्रति लगन बनी रहेगी तो बहुत कुछ संभव हो पाएगा। यहाँ तक कि आर्थिक स्थिति को संभालने में और सुधारने में मदद मिलती चली जाएगी। थोड़ी सी कोशिश आपकी ज़िंदगी के मायने बदल सकती है। क्या ना करें इस समय में? लोगों के प्रति अपने विचारों को बार-बार बदलते ना चले जाएं और कुछ भी ऐसा ना होने दें कि लोग भी आपके प्रति अपने विचारों को बदल लें। हो सकता है लोगों के विचार बहुत सख्त हों जो आपको पसंद ना आ रहे हों, पर इसका ये मतलब नहीं है कि आप लोगों की गलती निकालना शुरू कर दें। कोई प्रेम संबंध आपकी खुशियों का कारण बना हुआ है और आपको लग रहा है कि सब कुछ संभला हुआ है, पर अभी भी उसमें बहुत सारे उतार चढ़ाव हो सकते हैं जो आपकी मुश्किलों को बढ़ाएं और जिन्हें आपको संभालना पड़े। इसलिए सब कुछ ठीक है ऐसा सोचना ठीक नहीं।
नुकसान को इस रूप से देखना होगा कि कहीं वो आपकी गलती से या आपकी लापरवाही से तो नहीं बन रहा। आपने अपनी सूझबूझ से अपने नुकसान को बहुत हद तक संभाला भी है, पर फिर भी कभी-कभी ऐसे हालात बन सकते हैं जो आपकी मुश्किलों को बढ़ाएं। इसलिए जागरूक बने रहने की भी ज़रूरत है।
तो थोड़ा जागरूक रहना है और आपको हर रोज जागरूक बनाए रखना हमारी जिम्मेदारी है। हम आपको हर दिन से ना सिर्फ वाकिफ कराएंगे बल्कि आपको ये भी बताएंगे कि उस दिन के हिसाब से क्या-क्या बदलाव लाने हैं आपको अपनी सोच में। तो आगे बढ़ते हैं, लेकिन आपको याद दिलाते चलें कि अभी भविष्य दर्पण खोलना बाकी है, इसलिए आप सबको ये साथ बनाए रखना है प्रोग्राम के आखिर तक। और अगर कोई मुश्किल है तो आईडी आप जानते ही हैं, rashifal at times group dot com, अपना सवाल हम तक पहुंचाइए। हम बढ़ते हैं एक सवाल की तरफ और सवाल हमारे सामने है सुरेंद्र शर्मा आपका। दो नौ उन्नीस सौ चौहत्तर, छः बजकर बयालीस मिनट शाम को जन्म हुआ है, कठुआ, जम्मू कश्मीर। दस साल आप मेलबर्न रहे, ऑस्ट्रेलिया, लेकिन परमानेंट वीज़ा नहीं मिल पाया तो आपको वापस इंडिया लौटना पड़ा। यहाँ आने के बाद आपको आर्थिक दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, जॉब में बार बार प्रॉब्लम्स आ रही हैं, फिटनेस फिटनेस इंडस्ट्री में हैं आप, एज ए क्लब मैनेजर आप काम करते हैं, लेकिन चूंकि सैलरी सही नहीं मिलती है, वक्त पर नहीं मिलती है, तो आपको नौकरी भी बदलते रहनी पड़ रही है। आपके भाई बहनों से भी आपकी नहीं बनती है, पिताजी का घर भी है दिल्ली में, लेकिन आप अलग घर में रहते हुए भी उनका ख्याल रख रहे हैं। तो कई सारी दिक्कतें हैं आपके सामने, आर्थिक दिक्कत है, रिश्तों से जुड़ी दिक्कतें भी दिखाई दे रही हैं। तो जानना ज्योतिष गुरु यही चाहते हैं कि कब तक ये अच्छा कुछ कर पाएंगे और इनका अच्छा क्या यही है या वापस जाने की कोशिश करें, कब तक जिंदगी स्मूथ हो पाएगी इनकी, इनकी कुंडली इनसे कह क्या रही है।
सुरेंद्र जी, आपकी कुंडली है कुंभ लगन की और कुंभ राशि की। आपकी महादशा इस समय चल रही है जी केतु की और अंतर्दशा चल रही है शुक्र की दिसंबर 2022 तक। आपने कहा कि ऑस्ट्रेलिया में आप पीआर नहीं ले पाए और अब आप आर्थिक दिक्कतों का सामना कर, कर रहे हैं क्योंकि आपकी आर्थिक स्थिति बहुत कमज़ोर हो गई। पर कहीं ना कहीं आपकी कुंडली से ऐसा भी लगता है कि आपको कुछ अच्छा नहीं लग रहा और आपके जो हालात बदले हैं इस वजह से आप ज़्यादा दुखी हो गए। इसी वजह से शायद काम के प्रति उतना मन नहीं है जितना कि होना चाहिए। तो देखिए सुरेंद्र जी, काम में तो मन लगाना ही पड़ेगा अगर कोई भी सफलता पानी है तो। अच्छी बात यह है जी कि अप्रैल 2023 से आपको बेहतर जॉब मिल सकती है और अप्रैल 2023 कोई ज़्यादा दूर नहीं है। वो जो जॉब मिलेगी उसमें आपका काम में मन लगेगा, थोड़ी सी इन्वॉल्वमेंट बढ़ जाएगी, उसी से फिर आपको अच्छे नतीजे भी मिलने शुरू हो जाएंगे, तो कुछ सुधार वहाँ से होना शुरू हो जाएगा। और अच्छी बात यह लगती है जी कि आपको आगे चलकर अब से साढ़े तीन साल के बाद बहुत अच्छा समय शुरू होगा जिसमें आप खुद को सेटल्ड फील करेंगे। तो करना क्या है, देखिए, परेशानियों को अपने मन से हटाना पड़ेगा। ये जो परेशानियां लेके आप चल रहे हैं ये आपकी कोशिशों को दबा रही हैं, जैसे आपकी शख्सियत उस रूप से उभर कर नहीं आ रही, उसमें निखार नहीं आ रहा जो लोगों को नज़र आए कि आप भी कुछ कर सकते हैं। इसलिए अपने अंदर बहुत सारे परिवर्तन लाने होंगे। उसके लिए आशावादी नज़रिया भी अपनाना पड़ेगा, थोड़ी सी अपनी प्रेरणा को भी जगाना पड़ेगा, अपनी मेहनत को भी बढ़ाना पड़ेगा। ये सारी बातें आपको आने वाले महीनों में करनी है।
तो कई बार होता है कि जब हमारा परिवेश बदलता है, माहौल बदलता है और वो ज़बरदस्ती बदलता है, तो हम उस बदले माहौल के हिसाब से खुद को ढाल नहीं पाते। कहीं हम कंपेयर करते रहते हैं पुरानी परिस्थितियों को नई परिस्थितियों से और हम खुद ढल ना पाने की वजह से परेशान होने लगते हैं, उदास होने लगते हैं। यही हो रहा है आपके साथ, जबकि अब आपका समय अच्छा शुरू हो रहा है। अप्रैल 2023 से परिस्थितियां बदलेंगी और अच्छी ही होती चली जाएंगी। तो बस अच्छे मन के साथ आने वाले समय का स्वागत कीजिए। नकारात्मकता को दूर करने के लिए हर रोज हमारे साथ जुड़े रहिए। हम हर नेगेटिविटी को दूर करते रहेंगे आपके जीवन से, ये हमारा दावा है। तो फिलहाल आगे बढ़ते हैं, तुला और वृश्चिक आपकी कर लेते हैं बात, और साथ ही साथ सबको ये बताना चाहेंगे कि अगर अपना rashifal आप जान चुके हैं, इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि आप इस शो को छोड़कर चले जाएं, क्योंकि rashifal सिर्फ आपकी बात नहीं करता है, आपके अपनों की बात करता है। तो बेहतर यह है कि अपनों को भी जान लें, उनके बारे में भी जान लें, उनके साथ दिन को बैठकर प्लान कर लें। इसलिए आपको साथ रहना है और भविष्य दर्पण तक आपको हमारा साथ देना है, क्योंकि वो आपके नाम भी खुल सकता है। अभी तुला और वृश्चिक आपकी बात करते हैं।
तुला राशि वालों की मन की परेशानियां इस वजह से हैं क्योंकि आपको किसी ना किसी तरह का नुकसान नज़र आ रहा है या ऐसा आभास हो रहा है कि कुछ ना कुछ गलत हो रहा है। ज़िंदगी में आपका जब भी मन कुछ इशारा करता है तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण ज़रूर होता है। इसलिए ये समय ही कुछ ऐसा बना रहा है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा सतर्क होना पड़ेगा। क्या करना चाहिए इस समय में? किसी भी तरह का खतरा मोल लेने से बचना होगा। रोज़मर्रा के खर्चों को भी संभालना है, नुकसान से भी बचना है। बल्कि सबसे बड़ी इस समय की बात यह है कि ये गलती भरा समय है और गलती करने से बच जाना ही इस समय आपकी प्राथमिकता होनी चाहिए। क्या ना करें इस समय में, अपनी मेहनत को दिशाहीन ना होने दें। आप मेहनत बहुत कर रहे हैं पर उसका पूरा फल नहीं मिल पा रहा है। काम और कारोबार के क्षेत्र में भी विचारों का मतभेद है जो आपकी अच्छी भली कोशिशों को दबाता चला जा रहा है और यही ठीक नहीं है। घर परिवार की खुशियों को बनाए रखना होगा। निजी जीवन में आपके रिश्तेदार और आपके बच्चे आपका साथ निभा रहे हैं, यहाँ तक कि कोई प्रेम संबंध भी संभला हुआ है, पर अपने जीवन साथी के साथ आपको तालमेल बेहतर करने की कोशिश तो करनी ही पड़ेगी। अपनी ओर से अगर आप फासले बनाते चले जाएंगे तो ये आपकी गलती होगी।
पैसे से जुड़ी लापरवाही ठीक नहीं है और ये समय ही ऐसा है जो आपको मुश्किलों में डाले हुए है। कभी-कभी थोड़ा सा लंबा चलने वाला दौर भी अपनी ही परेशानियां दर्शाता है, इसलिए आपको बहुत सारी चीज़ों को एक साथ संभालने की कोशिश करनी होगी। वृश्चिक राशि वाले अपने ज्ञान और अपनी क्षमताओं को इस वजह से बढ़ाना चाह रहे हैं कि आपका लाभ बढ़े या आपको ज़िंदगी में बड़ी सफलता मिले। ज्ञान ही ताकत है और यही आपकी अच्छाई है जिसके चलते आपने बहुत सारी मेहनत भी की है। क्या करना चाहिए इस समय में? अचानक धन लाभ से जुड़ी परिस्थितियां भी बन सकती हैं। काम से भी लगातार लाभ बना हुआ है, पर रोज़मर्रा की चुनौतियां भी साथ ही साथ चल रही हैं जिस पर आपको ध्यान देना होगा। हर व्यक्ति की कोई ना कोई दास्तान ज़रूर है जो आपके अतीत को आपके भविष्य से जोड़ती है और इसके लिए अपने वर्तमान को भली भांति संभाल लेना और अपने पैर धरती पर रखना बहुत ज़रूरी है। क्या ना करें इस समय में? अपने पैसे से जुड़े फैसले तकदीर के भरोसे बिल्कुल ना करें और किसी प्रेम संबंध में भी ये ना सोचें कि सब कुछ ठीक है, क्योंकि एक दिन अगर हालात आपके अनुकूल बनेंगे तो अगले दिन वो आपके खिलाफ भी हो जाएंगे। इसलिए सब कुछ ठीक हो ये संभव नहीं है। काम और कारोबार की स्थिति हर तरह से मदद कर रही है आपकी, क्योंकि उससे लाभ भी है और उससे जुड़ी आपकी अच्छाई भी है। जिस रूप से भी आपने अपने काम और कारोबार को दिशा देने की कोशिश की है वो सराहनीय है।
सवाल ले लेते हैं। अभिषेक दुर्गम का सवाल है। 19/11/2001 6 बजे सुबह जन्म हुआ है, आ, केशवपट्टनम, तेलंगाना। आपकी प्रॉब्लम यह है कि आप करना तो बहुत कुछ चाहते हैं लेकिन कर कुछ नहीं पाते, यानी आ, सोच बहुत रहे हैं, हो कुछ भी नहीं रहा है। जिंदगी को समझना चाहते हैं, जिंदगी के मकसद को समझना चाहते हैं, खुद को खोजना चाहते हैं, तो बहुत भारी भरकम चीज़ों में आप उलझ गए हैं। तो आपकी कुंडली इस पर क्या कहती है, ये ज्योतिष गुरु से पूछते हैं। सर, खुद को खोजना चाहते हैं और उस खोज के चलते खुद को ही कहीं खो बैठे हैं, कुंडली क्या कहती है?
अभिषेक, आपकी कुंडली है जी तुला लगन की और धनु राशि की। आपकी महादशा इस समय चल रही है जी चंद्रमा की और अंतर्दशा चल रही है बृहस्पति की नवंबर 2023 तक। 21 वर्ष की आपकी आयु है। क्या करें ये समझ में नहीं आ रहा आपने लिखा। 21 वर्ष की आयु में क्या करना है आपको? पढ़ाई करनी है और पढ़ाई में आपका मन नहीं है, तो फिर क्या होगा? कुछ नहीं होता ऐसे। वापस अपनी ज़िंदगी में केंद्रित होने की ज़रूरत ही पड़ती है, क्योंकि समय जब बर्बाद हो जाता है तो फिर बाद में तकलीफ़ होती है कि इतना कीमती समय हाथ से निकल गया। इसलिए आप इस बात को समझ लीजिए अभिषेक जी कि सिर्फ मन का भटकाव कहीं इंसान को पहुंचाता नहीं है, वो भटकाता ही है। और आपको कुछ पढ़ना है, अभी समय बर्बाद नहीं करना है।
इतनी भी देखिए भावुकता अच्छी नहीं है जो ज़िंदगी को उलझा दे, इसलिए अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है, अभी भी वापस अपने फोकस को बनाया जा सकता है और ज़िंदगी में बहुत कुछ किया जा सकता है। जिस दिन आप ये ठान लेंगे उस दिन आपका रास्ता आसान हो जाएगा और आप उस रास्ते पे बहुत आसानी से आगे बढ़ पाएंगे और सफलता भी प्राप्त कर पाएंगे।
तो अभिषेक, कर्म के सिद्धांत की हम बात करते हैं राशिफल में, और आपसे ये सिद्धांत यही कहता है कि इस समय आपके कर्म ये होने चाहिए कि सारी ताकत, सारी मेहनत आपको पढ़ाई पर लगा देनी है। जैसे ही आपने अपनी जिंदगी का एक मकसद निर्धारित किया कि हाँ आपको पढ़ना है, सारे संशय, सारे भ्रम दूर होते चले जाएंगे, जिंदगी अपने आप आपके सामने मेहरबान होती चली जाएगी। तो पढ़ाई कीजिए, करियर की दिशा में आगे बढ़िए, ये करना है आपको इस समय। तो आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं हम धनु और मकर आपकी। तो आपके लिए देखते हैं कि आज का वक्त कैसा है, अच्छा है तो उसे और अच्छा कैसे बनाएं, और अगर कहीं कोई थोड़ी बहुत भी कमी है उस कमी को कैसे दूर करें। तो क्या करें, क्या बिल्कुल ना करें, बताएंगे ज्योतिष गुरु।
धनु राशि वालों की ज़िंदगी का सुकून इस बात पर निर्भर करेगा कि आप रिश्तों में अपनों को कैसे संभाल पाते हैं और काम और कारोबार में किस तरह की सूझबूझ बना पाते हैं। ये समय आपकी अच्छाई भी दिखा रहा है और आपकी मैच्योरिटी भी दिखा रहा है। आपने बहुत सूझबूझ से अपने हालात को संभाला है। क्या करना चाहिए समय में? काम और कारोबार में लोगों का सहयोग भी ले लें और लोगों से जुड़े भी रहें। इसी से आपको ज़िंदगी में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। तकदीर ने भी आपके लिए पूरा साथ निभाया है और आपकी आर्थिक स्थिति को सुधारने में मदद की है। क्या ना करें इस समय में? घर परिवार में रिश्तों के प्रति किसी भी तरह का उतार चढ़ाव बनाते चले जाना ठीक नहीं है। इसलिए खुद भी संभल जाएं और लोगों को भी ज़्यादा समझने की कोशिश कर लें, क्योंकि आपके रवैये में किसी भी तरह का उतार चढ़ाव होगा तो वो आपके हित में नहीं होगा। आर्थिक स्थिति मिला जुला योग दर्शा रही है। आपकी समृद्धि बरकरार है, पर पैसे से जुड़ी ज़रूरतें बढ़ रही हैं, जिन्हें अपनी आमदनी से पूरा करने की कोशिश करनी होगी ताकि आपकी बचत पर और आपकी समृद्धि पर किसी भी तरह का बुरा असर ना पड़े। रिश्तों की अच्छाई बनी हुई है, पर अपने बच्चों के लिए आप बहुत ज़्यादा चिंतित हैं। जब आप बहुत ज़्यादा सोचते हैं तो आपकी चिंताएं भी बढ़ जाती हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा ना सोचें। हालात बदलने को हैं और सब कुछ ठीक होता चला जाएगा। मकर राशि वालों की कोशिशों के पीछे एक ऐसा विचार जुड़ा हुआ है कि तकदीर आपका साथ निभाए।
पर यह प्रतियोगिता भरा दौर है, इसमें लोगों से दो कदम आगे रहने की कोशिश करनी है तो अपनी मेहनत को बढ़ाने की ज़रूरत है। और आपके अंदर वो सारी अच्छाई है जो आप अपनी मेहनत के दम पर अपने हालात को बदल सकें। क्या करना चाहिए इस समय में? तकदीर आपके साथ है। कामकाज और कारोबार में जो भी कमी है वो भी आप अपनी कोशिशों से पूरा कर सकते हैं। इसलिए आप अपनी तकदीर को खुद लिखने के लिए सक्षम हैं। क्या ना करें इस समय में, कोई ऐसा बड़ा फेरबदल ना करें जिसकी ज़रूरत नहीं है, और कोई ऐसा विचार बन ही रहा है तो उसके लिए ध्यानपूर्वक मनन कर लें, पर उसका फैसला इस रूप से करें कि आप लोगों के विचारों को भी उसमें शामिल करते चले जाएं, ताकि आपकी ओर से जल्दबाजी के रूप में कोई गलती ना हो। आर्थिक स्थिति ठीक है, पर उसमें उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा है। कामकाज के प्रति अपनी लगन बढ़ानी होगी, क्योंकि ऐसा करने से अपने काम को आप सही दिशा प्रदान करते चले जाएंगे, जिसके चलते फिर आपकी आर्थिक स्थिति संभली रहे। काम और कारोबार से जुड़े हालात इस समय मध्यम है, पर अच्छी बात यह है कि आपको अपनों का आशीर्वाद मिला हुआ है, जिसके चलते कोई भी बिगड़ा हुआ काम वैसे ही संभल जाता है। वैसे भी कहा जाता है कि अगर कोई बात बिगड़ी हुई हो तो किसी सच्चे या ईमानदार इंसान से दुआएं ले लेनी चाहिए या आशीर्वाद ले लेना चाहिए, क्योंकि वो बहुत बड़ा काम करता है।
कहते भी हैं जिंदगी में कि आगे बढ़िए और दुआएं बटोरते चलिए, क्योंकि दुआएं वो करिश्मा कर देती हैं जो अक्सर चमत्कार की शक्ल में सामने आता है। किसी का दिल मत दुखाइए, दुआ दीजिए, दुआएं लीजिए, जिंदगी बहुत बढ़िया रहेगी आपकी। आगे बढ़ते हैं, एक आ, सवाल पूछ रही हैं मैम हमसे जिनका हम नाम नहीं ले सकते। चार एक दो हज़ार, एक बजकर तीस मिनट, डेढ़ बजे दोपहर में जन्म हुआ है कानपुर में। आप जल्द ही डेंटल सर्जन बनने वाली हैं नेक्स्ट ईयर, और उसके बाद आप सिविल सर्विसेज की तैयारी भी करना चाहती हैं। एक लड़के से आप प्यार करती हैं जो कि सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, अपने स्टार्टअप के साथ आगे बढ़ रहे हैं और अच्छा कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी में। शादी आप लोग करना चाहते हैं क्योंकि स्कूल डेज से आप लोग एक दूसरे को पसंद करते हैं। डर है माँ आपकी शायद इसके लिए तैयार ना हो, चूंकि कास्ट अलग है, जाति अलग है। ज्योतिष गुरु, इनका सवाल यही कि जब ये अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर लेंगी, सिविल सर्विसेज करने की कोशिश कर रही हैं, तो क्या अपना करियर बना लेने के बाद अपनी माँ से अपने दिल की बात कहेंगी तो माँ मान जाएंगी? ये एक डर बेटी के मन में है।
आपकी कुंडली है जी मेष लगन की और वृश्चिक राशि की। आपकी महादशा इस समय चल रही है जी शुक्र की और अंतर्दशा चल रही है मंगल की नवंबर 2022 तक। आप डेंटिस्ट्री कर रही हैं, फाइनल ईयर में हैं और आपने कहा कि अपना कैरियर आप आ, सिविल सर्विसेज और इस तरह के एग्ज़ाम देना चाह रही हैं।
पर देखिए, कुंडली क्या कह रही है कि कैरियर तो आपको बनाना है और पढ़ाई में उतना मन नहीं है, या आप उतनी पढ़ाई नहीं कर पा रही है, उतनी मेहनत नहीं कर पा रही। बात एक ही है घूम फिर के कि पढ़ाई जो है वो हल्की पड़ गई है और आपको उस और मेहनत ज़्यादा करनी है। आपका कैरियर बन सकता है जी 2026 में, उसको वक्त है। और डेंटिस्ट्री का फील्ड आपके लिए अच्छा भला है, उसमें कोई कमी नहीं है। तो आपको आगे पढ़ना चाहिए, क्योंकि आपकी कुंडली ऐसा इशारा करती है कि अपनी पढ़ाई के माध्यम से आप आगे बढ़ें और फिर 2026 में आपका अच्छा सा कैरियर हो जाए। अब आपने अपनी शादी के बारे में पूछा, तो अभी तो बहुत दूर की बात है, अभी तो आपका सारा सारा फोकस जो है पढ़ाई की ओर होना चाहिए, बाकी सारी बातों को भुला देना चाहिए। फिर भी अगर मैं 2027 में देखूं, अब से साढ़े चार साल के बाद जब आपकी शादी हो सकती है, तो बहुत संभव है वो आपके आपकी इच्छा की, अपनी चाहत की शादी ना हो और आपके पेरेंट्स की मर्ज़ी से हो या अरेंज्ड मैरिज हो, ऐसा बहुत हद तक संभव है।
तो कई बार कुंडली वो कह रही होती है जो शायद हम सुनना नहीं चाह रहे होते हैं। आपके लिए अच्छा क्या है कुंडली वो कहती है, और आपके लिए अच्छा ये है अभी आप अपना सारा फोकस अपनी पढ़ाई, अपने करियर पर दीजिए, जिसमें थोड़ी कमी नज़र आ रही है, और वो कमी जाहिर है आप भी नहीं छोड़ना चाहती होंगी। लेकिन कई बार हम अपनी ज़िंदगी में कुछ चीज़ों की तरफ ऐसा भटक जाते हैं कि अपने करियर से हमारा ध्यान थोड़ा सा हट जाता है। वो मत कीजिए, करियर बनाइए, फिर आगे ज़िंदगी बताती जाएगी कि आपको कैसे कैसे क्या करना है, और तब शायद आप भी बेहतर ढंग से समझ पाएँ कि क्यों ज्योतिष गुरु ने इस तरह की सलाह आपको दी। अभी आपको अपना ख्याल रखना है, अपने करियर का ख्याल रखना है। हमें आगे बढ़ना है। कुंभ और मीन राशि, अब आपके बारे में जानना है कि आपके लिए क्या कहता है rashifal और आपको किस तरह से तैयारी करनी है आज के दिन के लिए, अपनी क्या करना है, कैसे करना है, क्या नहीं करना है, ये तो आप जानेंगे ही। लेकिन साथ ही साथ सबको भी हम एक बात ये कहना चाहते हैं कि साथ ये बनाए रखना है, क्योंकि अभी भविष्य दर्पण खुलेगा ठीक कुंभ और मीन के बाद, जिसमें किसी एक राशि के लिए कुछ खास इशारे मिलेंगे। अभी कुंभ और मीन आपके दिन को समझते हैं ज्योतिष गुरु से।
कुंभ राशि वाले अपनी आर्थिक स्थिति को बढ़ावा देना चाह रहे हैं, पर उसके पीछे बहुत सारे विचार हैं। आपको बहुत सारी चुनौतियों का सामना भी करना पड़ रहा है और आपको ऐसी उम्मीद भी लगी हुई है कि कुछ ना कुछ ऐसा हो जाए जो आपकी आर्थिक स्थिति को पूरी तरह से बदल दे। क्या करना चाहिए इस समय? पढ़ाई लिखाई के माध्यम से आप अपनी ज़िंदगी में बहुत बड़े परिवर्तन ला सकते हैं। ये और बात है कि इस समय आप अपनी क्षमताओं का पूरी तरह से इस्तेमाल नहीं कर पा रहे और इसी चीज़ को सुधार लेने की भी ज़रूरत है। समय के साथ यही ताकत आपके भविष्य को भी बनाएगी और आपकी ज़िंदगी में वो स्थिरता भी लाएगी जो आप चाह रहे हैं। क्या ना करें इस समय में, सिर्फ पैसे को आधार बनाकर ज़िंदगी के फैसले बिल्कुल ना करते चले जाएं और सिर्फ पैसे से जुड़े सपने भी ना देखते चले जाएं, क्योंकि ऐसा करने से इंसान अपनी कोशिशों से कहीं ना कहीं भटक ही जाता है और इस समय वही ठीक नहीं है।
पैसे की स्थिति ठीक है, पर बहुत सारा असमंजस है। पैसे के लेन देन को लेकर कई तरह के दबाव हो सकते हैं, इसलिए खर्चों को भी संभालना है और किसी भी तरह के नुकसान से भी बचना है, जो आर्थिक स्थिति से जुड़े दबाव को बढ़ाता चला जा रहा है। रिश्तों को संभालना आपकी प्राथमिकता है, क्योंकि ऐसा लग रहा है जैसे रिश्तों को संभालने की बहुत सारी गुंजाइश। अपने जीवन साथी को बेहतर तरीके से समझना होगा और रिश्तों को संभालने में अपनी ओर से किसी भी तरह की गलती करते चले जाने से भी बचना होगा आपको। मीन राशि वालों को अगर अपना भरोसा बनाना है तो लोगों पर भरोसा करना होगा और इस बात को भली भांति समझना होगा, क्योंकि इसके पीछे आपके लिए बहुत सारा लाभ छुपा हुआ है। रिश्तों को सुधारने में भी आपको अपनों की सहमति की जरूरत पड़ेगी। क्या करना चाहिए इस समय में? घर परिवार में रिश्तों को संभाले रखें और उनसे खुशियां प्राप्त कर लें और उससे जुड़ा जो भी तनाव है उसे भी साथ ही साथ संभाल लें, ताकि सब कुछ सुचारू रूप से चलता चला जाए। क्या ना करें इस समय में? काम और कारोबार में किसी भी तरह का उतार चढ़ाव ना आने दें। अपनी लगन को इस रूप से बनाए रखें जिसमें आपकी अच्छाई भी हो और आपकी रेगुलरिटी भी छुपी हुई हो। किसी भी तरह के अहंकार की भावना अपने अंदर बिल्कुल ना आने दें। आर्थिक स्थिति ठीक है और सब कुछ संभला हुआ है। उसका एक बड़ा कारण यह है कि कामकाज के प्रति आपकी लगन अच्छी है और उसी से धन लाभ भी बना हुआ है। अपनी आर्थिक स्थिति से आप अपनों की भी मदद कर सकते हैं। रिश्तों की अच्छाई के बावजूद यह समय मुश्किलें दिखा रहा है। कोई भी ऐसा रिश्ता जो बहुत अहम है उसे संभालना कठिन हो सकता है और विचारों का मतभेद बढ़ सकता है। इस ओर ध्यान देने की जरूरत है।
और अब खुलने जा रहा है आज का भविष्य दर्पण। तैयार हो जाइए, किसी एक राशि के लिए मिलने वाले हैं कुछ अचूक टिप्स अगले कुछ दिनों के लिए।
वृश्चिक राशि वालों के लिए फिलहाल हालात सुखद हैं, पर आने वाले दिनों में आपकी चुनौतियां बढ़ सकती हैं, क्योंकि हो सकता है आपके प्रदर्शन में थोड़ी सी कमी आए और उस कमी को सुधारने के लिए भी आपको अपनी मेहनत को ही बढ़ाना पड़े, क्योंकि कोई और विकल्प नहीं है। इसलिए पहले से ही इस बात पर नज़र रखनी पड़ेगी कि कामकाज में किसी भी तरह का असमंजस पैदा ना हो।
और वैसे भी असमंजस के दिन अब बीत गए, अब आप हैं rashifal के साथ। किसी भी तरह के असमंजस को हम आपके जीवन में आने ही नहीं देंगे, क्योंकि हर रोज हम आपको तैयार करते रहेंगे आपके आने वाले पलों के लिए, और वो होगा ज्योतिष गुरु की मदद से। तो फिलहाल आज के लिए अब इजाजत लेने का वक्त है। सर बहुत बहुत शुक्रिया आज के लिए आपका।
जी नमस्कार, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। खुश रहिए और अपनी दुआओं में हमें याद रखिए।
साथ ही साथ ईमेल आईडी भी नोट कर लीजिए, rashifal at times group dot com, जिस पर आप अपना कोई भी सवाल पहुंचा सकते हैं हम तक और हम उसका जवाब जल्द से जल्द पहुंचाएंगे आप तक। फिलहाल अभी के लिए हमें दीजिए इजाजत, लेकिन देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए टाइम्स नाउ Navbharat. नमस्कार।